दोस्तों OpenAI ने ChatGPT में इमेज का सपोर्ट रिलीज़ किया है और ऑडियो का भी सपोर्ट रिलीज़ किया है। मैं आपको उसका क्विक डेमो देता हूँ। देखो यहाँ पे अटैच इमेज ये आइकॉन दिख रहा है, तो आप अटैच कर सकते हो या ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो। मैंने नायग्रा फॉल्स विजिट किया था, उसकी ये एक इमेज है, तो मैं उसको ड्रॉ ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ और उसको पूछता हूँ क्वेश्चन कि भैया ये इमेज कहाँ की है। देखो फटाक से बता दिया कि ये नायग्रा फॉल की इमेज है। मैं उसको ये पूछता हूँ कि ये इमेज कौन सी डेट पे ली गई है। अब देखो ये पुराने कैमरे से पिक्चर लिया था, तो यहाँ पे देखो यहाँ पे 16 जून 2000 है, जो उसने बता दिया 16 जून 2007। तो ये काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है। अब मैं पूछता हूँ कि कितने लोग हैं इस, इस पिक्चर में। इस इमेज को ध्यान से देखोगे तो आपको लगेगा 1 2 3 4 ही लोग है, लेकिन देखो ये बैकग्राउंड में ये व्यूइंग स्टेशन है नायग्रा फॉल्स पे और बहुत सारे लोग खड़े हैं, और एज ए ह्यूमन भी हमें कितने लोग हैं वो पता कराना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो देखा इसने बोला numerous people, primary focus is the man on the foreground, तो मेरी बात कर रहा है वो। और देखो उसने बोला कि एग्जैक्टली काउंट करना मुश्किल है, तो मतलब I can understand कि हमको भी तकलीफ हो रही है तो इसको हो रही है। ओके, तो अब मैं उसको ये बोलता हूँ, मैंने उसको ये पूछा कि कौन से मेन ऑब्जेक्ट यहाँ पे प्रेजेंट है, और देखो कितना अच्छा डिस्क्रिप्शन दिया। उसने बोला a man in the foreground wearing striped yellow T shirt, yellow and blue T shirt, right. देखो मैं इमेज अपनी ये साइड में देखता हूँ, तो ये बात उसकी सही है, मैंने स्ट्राइप येलो और ए वुडन ऑब्जर्वर डेक जहाँ पे बहुत लोग खड़े हैं, तो वो इमेज हमने देखी। देखो यहाँ पे एक डेक है, ठीक है। उसके बाद में trees and greenery on the left hand side, तो लेफ्ट हैंड साइड में trees greenery, various people taking photos, तो ये तीन लोग जो फोटो देख रहे हैं, उसमें ऐसा भी बोला कि two woman in the left, one wearing black head scarf. देखो इसने हेड स्कार्फ दिया है, इसने पिक्चर भी दिया है, दोनों पिक्चर ले रहे हैं। और स्काई एंड स्कैटर, देखो स्काई और स्कैटर क्लाउड्स है, building and skyscrapers likely from cityscape of Niagara Falls Ontario. देखो ये बहुत अमेजिंग है, ये जो पोर्शन है जहां पे बिल्डिंग लिख रही है वो नायग्रा सिटी ओंटारियो, उस, उस टाइप पे ओंटारियो कनाडा में है, और इस साइड का यूएस में है। तो इसको इतनी इंटेलिजेंस है कि उसने ये भी बता दिया कि ये सिटी कौन सा है। तो यार ये मैं तो I am very impressed to be honest, ये बहुत ही अमेजिंग फीचर रिलीज किया है। अब दूसरी एक थोड़ी यूजफुल चीज़ भी मैं दिखा देता हूँ कि चलो ये तो इमेज एनालिटिक्स हो गई। मैं जब ब्लूमबर्ग में काम करता था ना, तो हम लोग को ऐसी पीडीएफ इमेजेस आती थी जहाँ पे कंपनी के अर्निंग्स वगैरह है। देखो ये इमेज मैंने रश लेन जो है Thanks to that website. देखो मैं आपको वेबसाइट दिखा देता हूँ। ये वेबसाइट पर से टाटा मोटर्स के अर्निंग का एक इमेज, सिंपल इमेज है, ओके, ये ये मैंने उठा लिया है। जब मैं ब्लूमबर्ग में काम करता था तो ऐसे इमेजेस में से हम डेटा एक्सट्रैक्शन करते थे और डेटा एक्सट्रैक्शन करना एक्चुअली बहुत हार्ड था, बिकॉज ये है ना एक ट्रांसपोज टेबल है जहाँ पे आ, देखो बहुत ही टू और थ्री डिफरेंट डायमेंशन है और इस इमेज में से डेटा निकालना मुझे पता है कितना हार्ड है। लेकिन अब ये देखते हैं कि ChatGPT ने ये पूरा काम कैसे इजी कर दिया। मैंने इमेज अटैच करके बोला मुझे कुछ क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूँ consolidated EBIT percentage for 2020 Q1। अब देखो ये एग्जैक्ट टेक्स्ट विजिबल नहीं है इमेज में, इमेज में लिखा है कॉन्सो, तो इसको अगर ये स्मार्ट है ना तो उसको पता होना चाहिए कि कॉन्सो मीन्स कंसोलिडेटेड, ओके। देखो कॉन्सो। दूसरी चीज मैं बोल रहा हूँ एबिट परसेंटेज जो यहाँ पे है, और मैंने बोला 2021 Q1, यहाँ पे 2021 Q1 क्लियरली नहीं लिखा है। एक तो Q1 है, बाद में FY21 है, और वो भी उल्टा है, ऐसे वर्टिकल है, तो क्लियर टेक्स्ट नहीं है। तो अगर कोई आप OCR का कोड लिखोगे, ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकग्नाइजेशन वगैरह, तो आई थिंक उसको बहुत तकलीफ होगी ये डिटेक्ट करने में। अब देखते हैं कि ChatGPT उसको कैसे करता है। भैया देख लो, इसने तो फाड़ दिया, मतलब तोड़ दिया। देखो एबिट परसेंटेज है पंद्रह, और फाइनेंशियल टर्मिनोलॉजी में जब भी ब्रैकेट में होता है उसका मतलब वो नेगेटिव वैल्यू होती है, उसने नेगेटिव बता दिया। दूसरा क्वेश्चन पूछता हूं, जैगुआर लैंड रोवर, उसका पीबीटी क्या है? अब देखो यहाँ पे जेएलआर लिखा है, जैगुआर लैंड रोवर क्लियरली नहीं लिखा है, और वो इमेज में ये थोड़ा उल्टा टेढ़ा मेढ़ा है। तो मेरे ब्लूमबर्ग के एक्सपीरियंस से बताता हूँ कि ये ये डिटेक्ट करना using traditional methodology is very hard. अब देखते हैं कि ChatGPT क्या करता है। Once again, super impressive folks, 430 million, see 413, मतलब तोड़ दिया इसने। This is very difficult task, लेकिन ChatGPT ने करके दिखाया। फोक्स, ये फीचर सिर्फ जो प्रो यूजर है, जिनके पास GPT-4 मॉडल का एक्सेस है, सिर्फ इनको ही अवेलेबल है। यहाँ पे ये मैं एक पेज दिखा रहा हूँ जहाँ पे रिसेंटली announcement किया था OpenAI में। तो इस पेज में ऑडियो का भी एक फीचर दिखाया है, तो आप ये पेज की लिंक नीचे मैं रख देता हूँ। तो ऑडियो में बेसिकली आप टॉक कर सकते हो। अगर आपके पास ChatGPT की ऐप है तो आप उसको बोलोगे कि ये मेरा बच्चा सो रहा है, उसको बेड टाइम स्टोरी सुना दे, तो वो स्टोरी सुना देगा। उसको बोला कि तू कोई चीज़ पे पोएम लिख दे, तो वो पोएम लिख देगा इन अ ऑडियो फॉर्मेट। तो इसकी लिंक मैं आपको दे दूंगा, आप वहाँ पे जाके खुद देख लो। This is an amazing upgrade. अगर आपके कोई फ्रेंड्स है उनके साथ ये वीडियो शेयर करना चाहते हो तो यू कैन शेयर. अगर कोई क्वेश्चन है तो नीचे पोस्ट कीजिए।